मुसीबत में धन काम आए या न आए, दृढ़ निश्चय, परिश्रम और आत्मविश्वास अवश्य काम में आता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. वीडियो को लाइक कर दें, सभी ग्रुप के अंदर ज़रूर शेयर किया करें ताकि अन्य साथियों की भी मदद हो सके। और आप पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की सूचना भी आपको मिलती रहे। आपके लिए एक और सूचना, अपने एसएसटी के जितने भी चैप्टर हैं छः से लेकर दस तक और इलेवन ट्वेल्थ में हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी में जो भी टॉपिक लगते हैं REET में, उन सभी का बिल्कुल हस्तलिखित सेलेक्टेड चुनिंदा तथ्यात्मक प्रश्नों के रूप में जल्द ही क्लास हम प्रारंभ करेंगे। चलिए आज की इस कक्षा के अंदर हम बात कर लेते हैं, विकास के प्रकार चल रहे थे, उनमें आज बात करते हैं नैतिक विकास की। तो नैतिक विकास होता क्या है वो देख लेते हैं। तो नैतिक विकास से यहाँ पर तात्पर्य यह है कि जब व्यक्ति या यूँ कहें कोई बालक समाज के द्वारा जो आदर्श स्थापित होते हैं, जो नियम बनाए गए होते हैं, जो रीति रिवाज होते हैं, उनके हिसाब से, उन्हीं के अनुकूलन के हिसाब से, उन्हीं उसी अनुसार वो अपना व्यवहार करने लगता है, तो वही क्या कहलाता है, नैतिक विकास कहलाता है। साथियों, यूँ तो ये सारी चीज़ें पुस्तकों में मिल जाएगी, लेकिन मेरा प्रयास रहता है इत्मीनान से आपको समझाते हुए इन चीज़ों से अवगत करवाऊँ ताकि एक बार में काफ़ी हद तक आपके मस्तिष्क में ये चीज़ें छप जाए। बात करें जो चरित्र निर्माण होता है अपना, नैतिक जो विकास होता है, इसके अंदर जो मूल प्रवृत्तियाँ होती है व्यक्ति की, वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। अब नैतिक विकास से संबंधित कुछ कथन है विद्वानों के, वो देख लेते हैं कि कौन क्या विद्वान नैतिक विकास से चरित्र निर्माण के बारे में क्या कहता है। तो रोस कहते हैं संगठित आत्मा ही वास्तव में चरित्र है। रोस क्या कहते हैं, संगठित आत्मा ही वास्तव में क्या है, चरित्र है। वहीं सैमुअल इस्माइल ये कहते हैं चरित्र आदतों का पुंज है, चरित्र आदतों का पुंज है या संगठन है। कौन कहते हैं, सैमुअल इस्माइल। इनको तो आप एक दो बार देखोगे, पढ़ोगे, तभी आपके मस्तिष्क में ये स्थायी हो पाएगी। मैकडूगल महोदय क्या कहते हैं कि चरित्र स्थायी भावों की एक व्यवस्था है। मैकडूगल क्या कहते हैं, चरित्र स्थायी भावों की एक व्यवस्था है। वहीं डमविल, चरित्र उन सब प्रवृत्तियों का योग है जो एक व्यक्ति में पाई जाती है। डमविल क्या कहते हैं, चरित्र उन सभी प्रवृत्तियों का एक योग है जो एक व्यक्ति में पाई जाती है।
आगे बात करते हैं हम हेविंगहर्स्ट और टावा महोदय हैं, ये चरित्र निर्माण को तीन प्रकार से अधिगमित होता मानते हैं। पहला कि पुरस्कार एवं दंड द्वारा, पुरस्कार एवं दंड द्वारा चरित्र निर्माण होना बताया इन्होंने। अवचेतन अनुकरण द्वारा और प्रतिबिंबित चिंतन द्वारा। हेविंगहर्स्ट एवं टावा के अनुसार चरित्र निर्माण तीन प्रकार से अधिगमित होता है, ध्यान रखिएगा। पहला पुरस्कार एवं दंड के द्वारा, अवचेतन अनुकरण द्वारा, प्रतिबिंबित चिंतन द्वारा। पुरस्कार दंड, अवचेतन अनुकरण, प्रतिबिंबित चिंतन द्वारा। इन तीनों को जरूर आप ध्यान में रखें। अब हम आगे नैतिक विकास को जो बालक की अवस्थाएं होती है उसी रूप में समझते हुए देखते हैं। लॉरेंस कोहलबर्ग महोदय ने विकास की निम्न अवस्थाओं को इस प्रकार से समझाया है, वो देखते हैं। सबसे पहले पूर्व नैतिक अवस्था, समय की हम बात करें तो जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था, पूर्व नैतिक अवस्था जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था। इसके अंदर क्या होता है कि शिशु का जो नैतिक विकास है वो पूरी तरीके से नहीं हो पाता है, लेकिन इस अवस्था में तर्क व चिंतन करने योग्य भी नहीं होता है वो। इस अवस्था में तो बस इतना ही होता है कि उसकी जो जिद है, बच्चे की जो जिद है वो पूरी होनी चाहिए, चाहे उसको रोना पड़े, चिल्लाना पड़े, मारने पीटने, तोड़ने फोड़ने, कोई भी अनैतिक कार्य करना पड़े, उससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उसकी जिद है जो पूरी होनी चाहिए। बस पूर्व नैतिक अवस्था में यही चीज़ शामिल होती है और इस अवस्था में उसका नैतिक विकास नहीं होता है। जो दूसरी अवस्था है वह स्वकेंद्रित अवस्था, स्वकेंद्रित अवस्था। समयावधि की हम बात करें तो तीन से छः वर्ष तक की यह अवस्था है और इस अवस्था में क्या होता है, बालक की सभी क्रियाएं स्वकेंद्रित हो जाती है। स्वकेंद्रित से तात्पर्य यहाँ पे है कि उसके लिए वही कार्य नैतिक होता है, उस बच्चे के लिए वही कार्य ठीक होता है, नैतिक होता है, जो उसकी आवश्यकताओं और इच्छाओं की पूरी पूर्ति करता है। जो इच्छा हुई वो पूर्ति हो रही है, कैसे भी हो चाहे, वही कार्य उसके लिए नैतिक है। चाहे उसे किसी और का कैसा भी अहित या नुकसान करना पड़े, वो उसकी कोई परवाह नहीं करता, किसी का भी हानि हो, किसी का भी नुकसान हो, कुछ भी हो, लेकिन उसकी जो काम है, उसकी जो आवश्यकता है वो पूरी हो रही है। तो ये दूसरी अवस्था हो गई स्वकेंद्रित अवस्था, समयावधि तीन से छः वर्ष तक की। तीसरी जो अवस्था है वो है परंपराओं को धारण करने वाली अवस्था। परंपराओं को धारण करने वाली अवस्था सात से बारह वर्ष इसकी समयावधि होगी। अब परंपराओं को धारण करने वाली अवस्था नाम से ही हमें ज्ञात हो रहा है कि इस अवस्था में जो चरित्र निर्माण की प्रक्रिया है बालक की, वो प्रारंभ हो जाती है। तो यहाँ पर जो सामाजिक परंपराएं होती है, समाज के जो नियम होते हैं, आदर्श होते हैं, इन सभी के संबंध में तर्क व चिंतन का विकास होने लगता है बालक के अंदर। तो ये हो गई अपने परंपराओं को धारण करने वाली अवस्था सात से बारह वर्ष। अगली जो है चार नंबर पे अवस्था वो है आधारहीन, ध्यान रखिएगा, आधारहीन आत्मचेतनावस्था। ये इसका समयावधि हो गई तेरह से अट्ठारह वर्ष। आधारहीन आत्मचेतनावस्था की समयावधि हो गई तेरह से अट्ठारह वर्ष। इस अवस्था में क्या होता है कि जो किशोर होता है, ये अवस्था किशोरावस्था से संबंधित है। जो किशोर होता है वो चहुमुखी विकास की पूर्णता को प्राप्त हो जाता है, सर्वांगीण विकास की पूर्णता को प्राप्त हो जाता है, बुद्धि का अधिकतम विकास हो जाता है। जैसे कि हमने पिछली कक्षाओं में बात की थी, इस समय तक आते आते जो मेंटल एबिलिटी है, बुद्धि है, उसका विकास हो जाता है। आत्मचेतना जैसे गुणों का उदय हो जाता है। इस अवस्था में किशोर की जो आत्मचेतना आधारहीन होती है, केवल कल्पना का बाहुल्य पाया जाता है, कल्पना में जीने लगता है और किशोर आदर्शों की बातें करता है कि बस ये बढ़िया है, ये है, इस अनुसार हमें चलना चाहिए। आदर्शों की बातें करने लगता है और सामाजिक जो परंपराओं के प्रति विद्रोही रुख अपनाने लगता है। जैसे कि हमने पिछली कक्षा में बात की थी, वो स्वतंत्रता चाहता है, अपने अभिभावकों से कुछ ना कुछ रूखापन सा या विद्रोह करने लगता है। वो जो खुद स्टैंडर्ड तय करता है उसी को सही मानने लगता है। अगली जो अवस्था है वो है आधार युक्त, चौथी हो गई आधारहीन, पांचवी है आधार युक्त आत्मचेतनावस्था और इसकी समयावधि होगी अट्ठारह वर्ष से बाद की, ये अट्ठारह वर्ष से शुरू मानी जाती है। इसके अंदर क्या होता है, जो व्यक्ति का नैतिक आचरण है वो पूरी तरीके से तर्क सम्मत एवं चिंतन युक्त बन जाता है। तर्क वितर्क करने लगता है और चिंतन युक्त बन जाता है। कुछ भी कार्य करने लगता है, होने लगता है, उससे पहले वो थोड़ा सा चिंतन करता है, ये सही है या गलत है, तर्क वितर्क करने लगता है, चिंतन करने लगता है। व्यक्ति जो होता है वो अपने विवेक के आधार पर, अपनी समझ के आधार पर सामाजिक समझौते करता हुआ आचरण करता है, व्यवहार करता है। साथ ही साथ वह अपना प्रत्येक कार्य नैतिक मूल्यों के दायरे में रहकर करता है कि कोई गलत नहीं बता दे, कोई इसे अनैतिक नहीं बताते। वह किसी तार्किक आधार पर बाहरी तत्व या घटना को नैतिक अथवा नैतिक बताता है। बिल्कुल तथ्यात्मक रूप से देखते हुए बताता है कि ये सही है या गलत है। ये सारी की सारी चीज़ें हैं जो इस अवस्था के अंदर आती है। आगे हम बात करते हैं kishorawstha में नैतिक विकास निम्न प्रकार से होता है।
अब देखिए कि kishorawstha में नैतिक विकास किस प्रकार से होता है, क्या-क्या चीज़ें होती है जो नैतिक विकास के लिए उसे अग्रसर करती है, नैतिक विकास उसमें उन गुणों का समावेश होता है। धार्मिक संस्कारों एवं विश्वासों के प्रभाव के कारण धार्मिक संस्कार परिवार से, आस पड़ोस से उसे इस प्रकार से मिलते हैं, इस प्रकार से उसमें विश्वास है जो धर्म के प्रति, इन चीज़ों के प्रति और बढ़ता है, तो उनके प्रभाव के कारण ही उनमें नैतिक विकास होता है कि नहीं ये बात धर्म संगत है तो ठीक है, अगर धर्म संगत नहीं है तो ये नहीं करनी चाहिए। तो इस प्रकार से उसका नैतिक विकास है जो इस बात से डेवलप होता है। सामाजिक उत्तरदायित्व को समझते हुए नैतिक मूल्यों को मान्यता देने लगते हैं। कोई भी कार्य करता है समाज में या आसपास में कोई कार्यक्रम होता है तो उसमें जो वो अपना वर्क कर रहा होता है, कार्य कर रहा होता है, उसमें वो अपना सामाजिक उत्तरदायित्व तो समझता है कि मैं इस समाज का हिस्सा हूँ, ये मुझे करना चाहिए, तो वहाँ पर वो नैतिक मूल्यों को मान्यता देने लगता है। इस अवस्था के अंदर किशोर है जो अपना एक आदर्श चुनता है, अपना एक आइडल पर्सन चुनता है। वो कोई अध्यापक हो सकता है, टीचर हो सकता है, कोई खिलाड़ी भी हो सकता है, उसी के अनुसार वो फिर अनुकरण करता है उसका, कोई विद्वान या कलाकार हो सकता है, तो उसी के अनुसार बनने का वो प्रयत्न करता है। कई लोग विराट कोहली को चुनते हैं, फिटनेस पर ध्यान देते हैं, क्रिकेट में अच्छा खेलने का प्रयास करते हैं। कई लोग अमिताभ बच्चन को चुनते हैं तो उनकी तरह एक्ट करने का कोशिश करते हैं, उनकी मिमिक्री करने की, की कोशिश करते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें, कोई किसी के गुरुजी से प्रभावित होता है तो उस प्रकार से वो उन्हीं की तरह आदर्श अध्यापक बनने की ओर अग्रसर होता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर होती है। अब हम बात करेंगे नैतिक विकास में शिक्षा की क्या भूमिका होती है। यहाँ पर देखिए कि नैतिक विकास में शिक्षा की भूमिका, अच्छी आदतों का विकास, अच्छी आदतों का विकास करके नैतिक विकास को और बढ़ाया जा सकता है। मूल प्रवृत्तियों और संवेगों का उचित प्रशिक्षण, मूल प्रवृत्तियों और संवेगों उचित प्रशिक्षण के माध्यम से भी नैतिक विकास महत्वपूर्ण होता है, बढ़ता है। इच्छा या संकल्प शक्ति का प्रशिक्षण, इच्छा या संकल्प शक्ति का प्रशिक्षण, विल पावर. पुरस्कार और दंड का समुचित प्रयोग, पुरस्कार और दंड का समुचित प्रयोग, स्वस्थ वातावरण का निर्माण। अगर निर्माण वातावरण है, आसपास का परिवेश है, संगत है जो अच्छी होगी तो जो नैतिक विकास है वो भी सुचारू रूप से होगा। नैतिक और धार्मिक शिक्षा प्रदान करना, अनुकरण और चारित्रिक विकास, उचित स्थायी भाव का विकास एवं संगठन और सुझाव और चरित्र निर्माण। सुझाव भी नैतिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। तो आज की इस कक्षा के अंदर हमने नैतिक विकास को देखा। उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ आया होगा। कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। जय हिंद, वंदे मातरम।